Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं क्लास 11 की जो आपकी woven words बुक है उसका एसे, एसे नंबर 2, जिसका नाम है my three passions. तो आज मैं आपको ऐसे समझाऊंगी, बहुत शॉर्ट ऐसे है लेकिन बहुत डीप और मीनिंगफुल ऐसे है, और आपको सुनकर और समझकर इस ऐसे को बहुत अच्छा भी लगेगा अगर आप ध्यान से सुनेंगे। So let's begin with essay, लेकिन उससे पहले मैं ऑथर के बारे में आपको थोड़ा सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देती हूँ so that you can connect with your essay. So bertrand russell हमारे ऑथर हैं। The picture which you could see on my left hand side is our author. इनका बर्थ ईयर 1872 में हुआ था और इनकी डेथ ईयर 1969 में हुई थी। He was a British philosopher and mathematician. तो ये ब्रिटिश फिलोसोफर थे। फिलोसोफर कौन होते हैं? जो बहुत डीप थिंकिंग करते हैं, बहुत गहरी सोच में जाते हैं, मतलब जहाँ हम नॉर्मल इंसानों की सोच ख़त्म होती है वहाँ पे इनकी सोच स्टार्ट होती है। और ये एक मैथमेटिशियन थे, यानी मैथ्स इनकी बहुत अच्छी थी। Okay, he has written numerous popular works on philosophy, politics and education. इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे, अ, चीज़ें लिखी हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे, यानी कि राइटर भी हैं। किन किन टॉपिक्स पे? फिलोसफी पे, पॉलिटिक्स यानी कि जो आपकी राजनीति है उन पे, एजुकेशन यानी कि अकेडमिक्स पढ़ाई लिखाई पे भी काफ़ी इन्होंने लिखा है। He took a major part in the 20th century revival of logic and made continued effort to identify the methods of philosophy with those of the sciences. तो इन्होंने मेजर पार्ट, काफ़ी मेन पार्ट जो इन्होंने प्ले किया है अपनी लाइफ में वो ट्वेंटियथ सेंचुरी, बीसवीं सदी में प्ले किया है, जिसमें इन्होंने लॉजिक का रिवाइवल किया है। रिवाइवल यानी आप किसी चीज़ को फिर से पॉपुलर, फिर से फेमस बना रहे हो। तो जो लॉजिक का कॉन्सेप्ट है कि सोच समझ के अपने डिसीजंस लो, इस कॉन्सेप्ट को इन्होंने रिवाइव किया है कब? ट्वेंटियथ सेंचुरी में, यानी कि, uh, and made continued effort to identify the methods of philosophy with these sciences. यानी कि बीसवीं सदी के बाद, ट्वेंटियथ सेंचुरी के बाद लोगों ने फिर से logical thinking and reasoning start करी एंड उसके, अ, टॉपिक पे और उसके बेसिस पे चलते थे, क्योंकि वो चीज़ किसने रिवाइव करी थी? हमारे bertrand russell ने। He received the Nobel Prize for Literature in 1950। तो साहित्य के ऊपर इनको 1950 ईयर में एक नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। The passage here is an extract from Bertrand Russell's autobiography. तो ऑटोबायोग्राफी का मतलब क्या होता है? आत्मकथा। जो इंसान अपनी लाइफ के ऊपर अपनी खुद की स्टोरी खुद लिखता है उसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। तो bertrand russell की एक ऑटोबायोग्राफी थी जो उन्होंने खुद अपने बारे में लिखा। तो ये जो आज हम पैसेज ऐसे के तौर पे पढ़ रहे हैं, ये उस बड़ी सी ऑटोबायोग्राफी का एक छोटा सा पार्ट है जो हम आज ऐसे के तौर पे पढ़ रहे हैं। Okay, now let's begin with the explanation of the essay. उससे पहले एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ।
ऐसे का नाम है my three passions. तो bertrand russell के तीन पैशंस के बारे में बात हो रही है। पैशन का मतलब होता है जुनून, किसी चीज़ को पाने की बहुत स्ट्रॉन्ग इच्छा, बहुत स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, उसे हम कहते हैं पैशन। तो ऐसे में तीन पैशंस की बात करी गई है, लव, दूसरा है नॉलेज और थर्ड है पिटी। लव यानी प्यार, हमारे ऑथर को लाइफ में प्यार चाहिए था। लोनलीनेस यानी अकेलेपन से दूर भागने के लिए उनको प्यार चाहिए था, ये एक उनका पैशन था, इसीलिए इन्होंने चार शादियां करी थी। यस। सेकेंड है नॉलेज, नॉलेज यानी ज्ञान। दूसरी पैशन इनका क्या था कि ज्ञान, मुझे ज्ञान चाहिए, जहाँ से जो भी चीज़ मुझे नहीं पता है उस सब के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन और नॉलेज चाहिए। और तीसरी चीज़ है पिटी। पिटी को हिंदी में बोलते हैं दया। जब भी ऑथर को दिखता था कि बच्चे फमाइन यानी भुखमरी में मर रहे हैं, बच्चे जो बड़े-बड़े बच्चे हैं वो अपने माँ बाप को बूढ़ा समझ के ओल्ड एज होम भेज दे रहे हैं, आदमी और इंसान कितना सफ़र कर रहे हैं, वॉर हो रही है, कितना रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, ज़िंदगी उनकी डिवास्टेटेड हो गई है। ऑल these things जब वो देखते हैं तो उनके मन में एक पिटी की फीलिंग यानी एक दया की फीलिंग आती है, जो इन लोगों के लिए इनको आई हमारे ऑथर को, जिस वजह से इन्होंने वर्ल्ड वॉर में भी पार्ट लिया था और इन्होंने काफ़ी सारे सोशल वर्क भी किए हैं जिससे लोगों का भला और वेलफेयर हो जाए। ठीक है, तो इन तीन पैशंस के बारे में इस ऐसे में बात हो रही है। और अब स्टार्ट करते हैं हम हमारा essay। Three passions, simple but overwhelmingly strong. तो ऑथर बोलते हैं मेरे तीन पैशंस हैं यानी तीन जुनून हैं और तीनों ही बहुत सिंपल हैं। अभी आगे बताएंगे कि लव, नॉलेज और पिटी के बारे में बात हो रही है, तो तीनों ही बहुत सिंपल हैं लेकिन ओवरवेलमिंगली स्ट्रॉन्ग है। ओवरवेलमिंगली का मतलब होता है एक्सट्रीमली, बहुत ज़्यादा, लेकिन ये तीनों ही बहुत स्ट्रॉन्ग पैशंस हैं जो हर एक इंसान की लाइफ में ज़रूर से होने चाहिए। हैव गवर्नड माई लाइफ, इन तीन पैशंस ने मेरी लाइफ को गवर्न किया है यानी मेरी लाइफ को कंट्रोल किया है इन तीन पैशंस ने। द लॉन्गिंग फॉर लव, अब क्या है वो पैशंस? पहला है the longing for love, longing यानी डिजायर, इच्छा, कि पहला पैशन है कि मेरी ज़िंदगी में लव यानी प्यार ज़रूर होना चाहिए। द सर्च फॉर नॉलेज, दूसरा पैशन क्या है? नॉलेज यानी ज्ञान की खोज करनी है मुझे, जहाँ से भी जो नॉलेज ज्ञान मिल रहा है मुझे उसको प्राप्त करना है। And unbearable pity for the suffering of mankind, यानी पिटी यानी कि दया और अनबेरेबल यानी जो चीज़ आप बेयर नहीं कर सकते हो, जो चीज़ आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हो। तो ऑथर कहते हैं कि तीसरी जो मेरा पैशन है वो ना बर्दाश्त होने वाली दया है, कि दया बस मेरे मेरे अंदर से बहुत निकल रही है उन मैनकाइंड, उन इंसानों के लिए जो सफ़र कर रहे हैं यानी जो भुगत रहे हैं अलग अलग प्रॉब्लम से अपनी लाइफ में।
These passions like great winds have blown me hither and thither. अब ऑथर बोलते हैं कि ये जो तीन पैशंस हैं, लव, नॉलेज एंड पिटी, ये ग्रेट विंड्स की तरह हैं, यानी बहुत तेज़ हवाओं की तरह हैं जिन्होंने मुझे हिदर एंड तिदर करके रख दिया है। हिदर एंड तिदर का मतलब in various direction, specially in a disorganised way. जब आपको कोई चीज़ अलग-अलग डायरेक्शन में फेंकती है डिसऑर्गेनाइज तरीके में, कभी आप यहाँ, कभी वहाँ, कभी यहाँ, तो उसे आप हिदर एंड तिदर कहते हो। तो ऑथर कहते हैं मेरे ये तीन पैशंस उन तीन तेज़ हवाओं की तरह हैं, उन स्टॉर्म्स की तरह हैं जिसने मुझे उड़ा के रख दिया है हिदर एंड तिदर, यानी अलग अलग डायरेक्शंस में। कभी मैं लव के पीछे भाग रहा हूँ, कभी मैं नॉलेज के पीछे, कभी पिटी के पीछे, बेसिकली इन तीन चीज़ों के पीछे इधर उधर अलग अलग डायरेक्शंस में इन चीज़ों को पाने के लिए भाग रहा हूँ। In a wayward course, wayward यानी डिफ़िकल्ट टू कंट्रोल, और ये जो कोर्स है, ये जो रास्ता है जहाँ मैं लव को खोज रहा हूँ, नॉलेज को खोज रहा हूँ, पिटी को खोज रहा हूँ, ये एक वेवर्ड कोर्स है, यानी कि ये डिफ़िकल्ट टू कंट्रोल है, इसको मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ। Over a deep ocean of anguish reaching to the very verge of despair. Anguish का मतलब होता है पेन, दुख, दर्द जो किसी इंसान के लाइफ में होता है, और डिस्पेयर का मतलब होता है full of sadness without hope. जब आपकी लाइफ बहुत दुखियारी लाइफ हो जाती है और आपकी लाइफ में कोई होप, कोई उम्मीद की किरण नहीं दिखाई देती, उसे आप कहते हो डिस्पेयर। वर्ज का मतलब क्या होता है? एज, यानी किनारा, कोने पे। तो यहाँ बोल रहे हैं कि over a deep ocean of anguish reaching to the very verge of despair, यानी कि अगर ये तीन चीज़ें मुझे नहीं मिली, ये तीन पैशंस मुझे नहीं मिले, तो मैं एक डीप ओशन ऑफ एंग्विश यानी एक बहुत बड़े महासागर, दुख के महासागर में डूब जाऊंगा और उस कोने तक पहुंच जाऊंगा जहाँ पे सिर्फ डिस्पेयर यानी सैडनेस ही सैडनेस है, जहाँ पे उम्मीद की मुझे कोई किरण नहीं दिखाई देगी। यानी उनकी लाइफ में लव, नॉलेज एंड पिटी का होना, इन तीन इमोशंस का होना बहुत इंपॉर्टेंट था और इसी की खोज में वो लग गए थे। I have sought love first. तो सॉट का मतलब क्या होता है? सॉट का मतलब होता है ट्राई टू फाइंड, ढूंढने की कोशिश करना। तो ऑथर बोलते हैं सबसे पहले मैं क्या सॉर्ट करूंगा? मैं लव सॉर्ट करूंगा, यानी इन तीन चीज़ों में से जो यहाँ पे मैंने लिखा था लव, नॉलेज और पिटी यानी दया। तो ऑथर कहते हैं इन तीन पैशंस में से जो सबसे पहला पैशन है लव, सबसे पहले मैं उसको ढूंढने की कोशिश करूंगा बिकॉज इट ब्रिंग्स एक्सटेसी, क्योंकि लव अगर आपकी लाइफ में आ जाएगा तो आपकी लाइफ में एक्सटेसी आ जाएगी, यानी a feeling of great happiness, बहुत एक्सट्रीमली खुशी की जो हैप्पीनेस की जो फीलिंग होती है वो आ जाएगी। लव, आपकी लाइफ में कोई पार्टनर होता है, कोई वाइफ आता है, कोई वाइफ आती है, कोई हस्बैंड आता है, कोई गर्लफ्रेंड बनती है, कोई बॉयफ्रेंड बनता है, तो सडनली इंसान बहुत हैप्पी हो जाता है। तो इसलिए वो कह रहे थे कि मैं सबसे पहले लव ढूंढूंगा क्योंकि वो उससे एक्सटेसी यानी ग्रेट फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस मेरी लाइफ में आएगी।
Ecstasy so great that I would often have sacrificed all the rest of life for a few hours of this joy. तो ऑथर को कहते हैं ये वो एक्सटेसी है, ये वो एक्सट्रीम हैप्पीनेस है जिसको पाने के लिए, यानी जिसके खुशी के कुछ घंटे, खुशी के joy of few hours, few hours of this joy, यानी प्यार के कुछ पल, कुछ घंटे पाने के लिए मैं अपनी पूरी लाइफ सैक्रिफाइस कर सकता हूँ, यानी त्याग सकता हूँ। ये वो खुशी है, लव वो खुशी है। I have sought it, author बोलते हैं इसको मैंने ढूंढ लिया, यानी प्यार मैंने ढूंढ लिया। Next, because it relieves loneliness, तो I have sought it यानी कि मैंने प्यार ढूंढ लिया और ढूंढने के लिए इसलिए कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि पहला रीज़न उन्होंने क्या दिया कि वो आपको एक्सटेसी लाता है, यानी ग्रेट हैप्पीनेस की फीलिंग लाता है। दूसरी चीज़ ऑथर लव के, लव को इसलिए ढूंढना चाहते हैं because it relieves loneliness. Loneliness यानी अकेलापन। तो अगर आपकी लाइफ में प्यार यानी लव आ जाता है तो आपकी लाइफ से लोनलीनेस, अकेलेपन की फीलिंग चली जाती है, इसलिए भी उनको लव ढूंढना था। That terrible loneliness in which one shivering consciousness looks over the rim of the world into the cold, fathomable, lifeless abyss. अब यहाँ कुछ वर्ड्स हैं, पहले उनके मीनिंग्स देखते हैं। रिम, रिम का मीनिंग क्या होता है? रिम का मीनिंग होता है an edge at the top of something, किसी चीज़ के ऊपर का जो हिस्सा होता है, ऊपर का जो कोनार होता है, कोने का हिस्सा, उसे हम रिम कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये कप देखिए आप, ये कप है, इस कप का जो ये ऊपर का हिस्सा है, जो ऊपर का ये कोने का हिस्सा है, इसको बोलते हैं रिम। ओके, उसके बाद दूसरा वर्ड आया है अनफैदमेबल। अनफैदमेबल का मतलब होता है incapable of being fully understood, very deep. कोई चीज़ इतनी डीप, इतनी गहराई की कोई चीज़ होती है कि जिसको समझना, जिसको अंडरस्टैंड करना बहुत डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल होता है। एबीज, एबीज का मतलब क्या होता है? A very deep hole that seems to have no bottom. इतना गहरा खड्डा या होल जिसका ऐसा लगता है कोई बॉटम यानी कोई नीचे से कोई ज़मीन, कोई बेस ही नहीं हो। बेसिकली एबीज हम पाताल को भी बोलते हैं। ओके, तो ऑथर बोलते हैं कि मुझे दूसरा रीज़न ये है लव ढूंढने का, क्योंकि लव के आने से मेरी लाइफ से लोनलीनेस यानी अकेलापन चले जाता है, और ये इतना टेरेबल अकेलापन होता है, इतना, और बिना लव के इतना बुरा अकेलापन होता है जिसमें एक इंसान कॉन्शियस में होके यानी होशो आवाज़ में होके अकेलेपन में शिवर करता है, उसको समझ नहीं आता मैं क्या करूं, और उसको ऐसा लगता है कि हम इतने, मतलब इस लाइन का मतलब ये है कि इंसान अकेलेपन में इतने गहरे, इतने डीप थॉट्स में चले जाता है कि उसे समझ ही नहीं आता कि मैं कहाँ पहुँच गया हूँ, कोई उसको कोई बेस, कोई बॉटम नहीं मिल रहा जैसे।
तो ये फीलिंग जो है कि जब अकेलेपन में आप इतनी लोनलीनेस में चले जा रहे हो, बिल्कुल डिप्रेशन की स्टेट पे पहुंच जा रहे हो, इससे आप बाहर कैसे निकलोगे? जब आपकी लाइफ में लव होगा, जब आपकी लाइफ में कोई पार्टनर होगा जिसके साथ आप अपनी लव लाइफ शेयर कर सकते हो, अपनी दिल की हाल चाल फीलिंग बता सकते हो उसको, अपने इमोशंस शेयर कर सकते हो, तब इस तरीके की फीलिंग्स आपकी लाइफ में नहीं होंगी। इसीलिए ऑथर को लव अपनी लाइफ में पहला पैशन था जो ढूंढना था। I have sought it finally because in the union of love I have seen a mystic miniature, the prefiguring vision of the heaven that saints and poets have imagined. Meanings देखिए सबसे पहले मिस्टिक। मिस्टिक का मतलब क्या होता है? A person who spends his life developing his spirit and communicating to God. एक ऐसा इंसान, यूजुअली ये लोग साधु संत होते हैं जो अपनी पूरी लाइफ, अपनी पूरी ज़िंदगी किसमें व्यतीत कर देते हैं? अपनी स्पिरिट, अपनी आत्मा से कनेक्ट करने में, और भगवान यानी गॉड से उनको कम्युनिकेट करते हैं। जैसे साधु संत सालों साल तपस्या करते हैं, उसे हम मिस्टिक कहते हैं। मिनिएचर का मतलब क्या होता है? A small copy of a larger thing. एक बड़ी सी चीज़ का एक छोटा सा आप एग्जाम्पल दिखा रहे हो, कोई छोटा मॉडल बना के या कोई छोटी चीज़ का एग्जाम्पल देके, तो उसको कहते हैं मिनिएचर। कि उस बड़ी सी चीज़ का ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है, तो उसको मिनिएचर कहते हैं। प्रीफिगरिंग क्या होता है? To imagine something before hand. जब आप पहले से ही कोई चीज़ इमेजिन कर लेते हो कि हाँ आने वाले टाइम में ऐसा होगा। तो ऑथर यहाँ कहते हैं कि I have sorted finally, यानी कि फाइनली मुझे लव ढूंढना ही था, क्योंकि in the union of love, union of love यानी दो लोगों के यूनियन में, प्यार के दो लोगों के बंधन में, ऐसा लगता है। ऑथर कहता है कि I have seen, मैंने देखा एक मिस्टिक मिनिएचर, यानी ऑथर कहते हैं जैसे साधु संत सालों साल तपस्या करते हैं अपनी स्पिरिट, अपनी आत्मा से जुड़ने के लिए, भगवान से कम्युनिकेट करने के लिए, तो समझ लो उसी का ही मिनिएचर मॉडल लव है, जिसमें दो लोग, जिसमें दो लोगों का जो यूनियन होता है वो ताउम्र पूरी लाइफ एफर्ट लगाते हैं, मेहनत करते हैं अपने रिलेशनशिप को डेवलप करने के लिए, ग्रो करने के लिए, ताकि उनकी शादी या उनका रिलेशनशिप कंटिन्यूड रहे थ्रू आउट द लाइफ, ताउम्र। तो साधु संतों की जो तपस्या है उसी का मिनिएचर मॉडल लव है। प्यार भी एक तपस्या है जिसको दो लोग पूरी उम्र ताउम्र निभाते हैं और एक दूसरे पे कभी गिव अप नहीं करते हैं। That is love. और वो कहते हैं कि ये सारी चीज़ें ये आपको ऐसा फील कराती हैं कि आप हेवन में हो, यानी स्वर्ग में हो, जब आप लव की फीलिंग में होते हो। जो सेंट्स यानी जो साधु संत और पोएट्स यानी जो कवि होते हैं, उन्होंने जो प्यार को हमेशा इमेजिन किया है, अपनी कविताओं में लिखा है, संतों ने जिस तरीके से लव को आपके सामने एक्सप्लेन किया है कि लव होता क्या है, ये बहुत सारी चीज़ों का फीलिंग बिफोर एंड आपको पहले से आने लगता है जब आप लव की फीलिंग में आते हो।
This is what I sought and though it might seem too good for human life, this is what at least I have found. तो ऑथर बोलते हैं कि यही चीज़ मुझे ढूंढनी थी, यही प्यार मुझे ढूंढना था जो ह्यूमन लाइफ इंसानों के लिए तो बहुत अच्छा दिखता है, और यही एटलीस्ट आई फाउंड। बोला कुछ नहीं तो सही, बट थोड़ा ही सही, कुछ नहीं तो थोड़ा ही सही, मैंने लव को अपनी लाइफ में, मेरा जो ये पैशन था कि मैं लव अपनी लाइफ में, ट्रू लव अपनी लाइफ में ढूंढ के रहूँगा, वो तो मुझे मिला। तो पहला जो पैशन था वो तो हमारे ऑथर ने ढूंढ लिया। आगे देखते हैं दूसरा पैशन क्या है। With equal passion I have sought knowledge. तो ऑथर कहते हैं जिस जुनून से मैंने लव पाने की कोशिश की थी, एग्जैक्टली उतने ही इक्वल पैशन, उतने ही जुनून से मुझे अपना दूसरा पैशन भी ढूंढना था, जो कि था नॉलेज यानी ज्ञान। अब ऑथर की लाइफ में लव आ गया, अब उनको ज्ञान चाहिए। जिन चीज़ों के बारे में उनको कुछ नहीं पता उनको उसके बारे में जानना था। I have wished to understand the hearts of men. Author कहते हैं मैंने ये, मेरी इच्छा थी कि मैं आदमियों के दिलों को पहचानूं। ये नॉलेज भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोगों के अंदर क्या चल रहा है, उनके दिल में क्या चल रहा है, एक इंसान की क्या पर्सनैलिटी है, all these things. I have wish to know why the stars shine. तो ऑथर बोलते हैं ज्ञान में मुझे ये भी जानना था कि ये तारे क्यों चमकते हैं, वाई डू स्टार्स शाइन, ये सब मुझे जानना था। And I have tried to apprehend the Pythagorean power by which number holds sway over the flux. Apprehend का क्या मतलब होता है? एप्रीहेंड का मतलब होता है to catch and understand something. जब आप किसी चीज़ को पकड़ लेते हो और फिर उसको समझने की कोशिश करते हो, उसे हम कहते हैं एप्रीहेंड करना। अब पाइथागोरियन पावर क्या होती है? सबसे पहले आप पाइथागोरस समझो कि पाइथागोरस क्या है। तो ये जो पर्सन आप देख रहे हो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे, ये पाइथागोरस थे, इनका नाम था पाइथागोरस। ये एक ग्रीक फिलोसोफर थे, यानी बहुत ही डीप थिंकर थे, इनकी अपनी खुद की आइडियोलॉजीज थी। इन्होंने ही पाइथागोरियन प्रिंसिपल, जो मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट है, ये इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। तो पाइथागोरियन पावर क्या होती है? A power achieved by the followers of Pythagoras who believed in the relationship between mathematics and reality. तो पाइथागोरन प्रिंसिपल क्या बोलता है कि एक रिलेशनशिप होता है मैथमेटिक्स और रियलिटी, यानी मैथ्स को रियलिटी के से जोड़ते हुए इन दोनों के बीच का रिलेशनशिप समझाया गया है पाइथागोरियन थ्योरी में या पाइथागोरन प्रिंसिपल में। तो वो कहते हैं कि पाइथागोरियन पावर वो पावर होती है, वो ताकत होती है जो उन, जो इस पाइथागोरस, पाइथागोरस को जो लोग फॉलो करते हैं, उनको फॉलो करने के बाद जो उनको पावर मिलती है, वो पाइथागोरियन पावर होती है। यानी कि आप, ये वो पावर है जिसमें आप मैथ्स को बहुत समझ जाते हो, नंबर्स कैसे खेलते हैं एक दूसरे से, लिखा है ना यहाँ पे by which numbers hold sway away, numbers एक दूसरे से कैसे खेलते हैं, ये सब आप समझ जाते हो। तो ये बहुत डिफिकल्ट थ्योरी थी पाइथागोरियन पावर। तो ये हमारे ऑथर को ये ज्ञान चाहिए था कि पाइथागोरियन पावर क्या है, तो ये उन्होंने पढ़ा, ये उन्होंने समझा और उनको समझ में आया भी। फ्लक्स का मीनिंग क्या होता है? अ कंटिन्यूस मूवमेंट और चेंजेस। तो नंबर्स कंटिन्यूसली मूव होते हैं, चेंजेस आते हैं नंबर्स में, ये इस थ्योरी में होता है। तो ये सब कुछ समझना था हमारे ऑथर को, ये ज्ञान उनको चाहिए था, प्राप्त करना था, जो उनको मिला भी। A little of this but not much I have achieved. तो ऑथर कहते हैं इस ये प्रिंसिपल इतनी डीप और इतनी डिफिकल्ट है कि अ लिटिल ऑफ इट, इसमें से थोड़ा ही सही, नॉट मच यानी ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही सही, बट आई हैव अचीव्ड, फिर भी मुझे कुछ ना कुछ नॉलेज अचीव हुआ, मुझे कुछ ना कुछ नॉलेज मिला। Love and knowledge so far as they were possible led upward towards the heaven. तो अब जो पहले दो पैशन थे हमारे ऑथर के, love and knowledge, love and knowledge, author कहते हैं कि जो लव और नॉलेज है, so far as they were possible, यानी जितने भी जहाँ तक पॉसिबल थी मुझे मिलना, कि जितना मुझे लव मिला लाइफ में, जितना मुझे नॉलेज जहाँ तक पॉसिबल था, जितना मुझे मिला, ये सब दोनों चीज़ें यानी ये लव और नॉलेज मुझे कहाँ ले गए? अपवर्ड, ऊपर की तरफ, यानी हेवन, स्वर्ग की तरफ ले गए। यानी जब मुझे मेरी लाइफ में मेरा लव मिला, मुझे नॉलेज की प्राप्ति हुई, ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो ऐसा लगा मैं ऊपर की तरफ जा रहा हूँ, यानी हेवन में, स्वर्ग की तरफ जा रहा हूँ। But always pity brought me back to the earth. लेकिन जो मेरा तीसरा पैशन है पिटी, लोगों के ऊपर दया की जो भावना है, वो वापस मुझे खींच के नीचे अर्थ यानी धरती की तरफ मुझे वापस ले आई। क्योंकि धरती पे कौन रहते हैं? इंसान रहते हैं, और इंसानों में टेंशन, पेन, पीड़ा, दुख, दर्द की फीलिंग होती है। यस, तो ये सारी दुख दर्द की फीलिंग जो है, जब वो लोगों में देखते हैं तो ये उनको हेवन से यानी स्वर्ग से नीचे वापस धरती पे ले आते हैं, क्योंकि इनके अंदर वो दया भावना है और इनको नीचे धरती पे आना ही पड़ेगा एक तरीके से अपने लोगों की मदद करने। अब हेवन पे जाने का मतलब ये नहीं है कि वो स्वर्ग ही चले गए थे। हेवन का मतलब ये है कि वो एक अपने लाइफ के बहुत खुशनुमा से पॉइंट में आ गए थे कि चलो सब स्वर्ग जैसा दिख रहा है। Echoes of cries of pain reverberate in my heart. Children in famine, victims tortured by oppressors, helpless old people, a hated burden to their sons, and the whole world of loneliness. तो reverberate का मतलब क्या होता है?
रेवरबरेट का repeat several times from different directions. जब कोई आवाज़ अलग अलग डायरेक्शन से आपके कानों में गूंज रही है, बार बार रिपीट हो रही है, उसे रेवरबरेट कहते हैं। ऑप्रेसर्स कौन होते हैं? क्रूअल पीपल, यानी बहुत जालिम लोग जो दूसरों पर बहुत जुल्म करते हैं। तो ऑथर कहते हैं कि मुझ, मैं जब, मुझे जब लव एंड नॉलेज मिला तो मुझे लगा मैं हेवन में हूँ, लेकिन मुझ, मेरे दिम-, मेरे आ-, कानों में क्या आने लगी, एकोज, यानी लोगों के चीखने चिल्लाने, रोने की, तकलीफ़ों की जो आवाज़ें थी वो मेरे कानों में गूंज रही थी, आवाज़ बार बार रिपीट हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि जो चिल्ड्रन है, जो बच्चे हैं, वो फेमाइन में है, यानी भुखमरी में रो रहे हैं, मर रहे हैं, और जो विक्टिम्स हैं वो ऑप्रेसर्स उनको टॉर्चर कर रहे हैं, यानी कि जालिम लोग बेचारे विक्टिम्स को, यानी जो लोग सह रहे हैं उनको ऑप्रेस कर रहे हैं, उनको दबा रहे हैं, उनको उन, उन पे जुल्म ढा रहे हैं। तो इन बेचारे विक्टिम्स की रोने की, जो चीखने चिल्लाने की आवाज़ें हैं वो मेरे कानों में गूंज रही हैं। जो बेचारे बेसहारा बूढ़े लोग हैं, अब उनको उन्हीं के बेटे उनसे नफरत कर रहे हैं। अब ये बेचारे बूढ़े बेसहारा लोग अपने बेटों पे एक बर्डन, एक बोझ बन गए हैं, और ये लोग उनको अपने घरों से बाहर निकाल के फेंक रहे हैं बूढ़े माँ बाप को। और जो पूरा वर्ल्ड है, जो पूरी दुनिया है, वो लोनलीनेस में आ गई है, यानी बहुत अकेलापन है लोगों की लाइफ में, लोगों की ज़िंदगियों में बहुत पावर्टी, बहुत गरीबी आ गई है, और बहुत ज़्यादा पेन यानी दुख और दर्द लोगों की लाइफ में आ गया है। तो ये जो लोगों की चीख पुकार है ये मुझे हेवन से वापस अर्थ पे, नीचे धरती पर ले आती है, क्योंकि मुझे इन लोगों पर पिटी यानी दया आती है। अब पिटी आई और दया आई लोगों पे, यानी कि इनको इनका तीसरा पैशन भी मिल गया कि मुझ, मेरे अंदर दया भावना होनी चाहिए, तो दया भावना आ गई ना इनके अंदर लोगों की ये दुख और तकलीफ देख के। Poverty and pain make a mockery of what human life should be. Mockery का मतलब क्या होता है? To make fun of something, किसी चीज़ का मजाक बना के रख देना। तो ऑथर कहते हैं कि गरीबी ने और दुख और दर्द ने जो लोगों की लाइफ में है, उन लोगों ने ह्यूमन लाइफ का, इंसानी ज़िंदगी का जैसे समझो मॉकरी यानी मजाक बना के रख दिया हो। I long to alleviate the evil but I cannot and I too suffer. Long यानी डिज़ायर, यानी किसी चीज़ की इच्छा। तो ऑथर कहते हैं मेरी इच्छा है कि मैं इस ईविल यानी इन बुरी प्रैक्टिसेस को, इन बुरे हालातों को इस धरती से एलिविएट कर दूं, यानी कि लेस, जितना हो सके कम करने की कोशिश करूं। ख़त्म तो शायद कर ही नहीं पाऊंगा, लेकिन एटलीस्ट कम करने की कोशिश करूं। लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाता हूं क्योंकि दुनिया में दुख और दर्द बहुत ज़्यादा है। एंड I to सफ़र, और जब मैं कम नहीं कर पाता हूँ लोगों का दुख और दर्द, तो मेरे अंदर भी दुख और दर्द आता है उन लोगों के लिए, और फिर मैं भी सफ़र करता हूँ, मैं भी बर्दाश्त करता हूँ उन लोगों के सामने, और उनसे और उनको देख के परेशान भी होता हूँ कि बेचारों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है।
This has been my life. Author कहते हैं और यही मेरी लाइफ है, यही मेरी ज़िंदगी है। यानी मुझे लव मिला, मुझे नॉलेज मिला और फिर मेरे अंदर पिटी यानी दया की भावना भी आई लोगों के दुख दर्द और पीड़ा को देख के, और यही मेरी लाइफ है। I have found it worth living and would gladly live it again if the chance were offered to me. Gladly का मतलब क्या होता है? हैप्पीली, खुशी से। तो ऑथर बोलते हैं कि यही मेरी लाइफ है और मुझे ये लाइफ वर्थ लिविंग लगती है, यानी वर्थ है, वर्थ इट है, ये ज़िंदगी मुझे अच्छी लगती है रहना। और, अ, क्योंकि मुझे लव, नॉलेज और पिटी तीनों मिल गए, मुझे वर्थ इट यानी यूजफुल लगती है कि मेरी ज़िंदगी का कोई मीनिंग है, कोई यूजफुल है, यानी मैं फालतू में ही अपनी लाइफ स्पेंड नहीं कर रहा हूँ, कुछ मेरी लाइफ का वर्थ है। एंड अगर मुझे फिर से ऑफर मिला गया, भगवान ने मुझे फिर से चांस दिया कि आप इस लाइफ को फिर से जी सकते हो, फिर से आपको एक चांस दे रहा हूँ ज़िंदगी जीने का, आप, अ, फिर से एक इंसानी जीवन जी सकते हो, तो वो कहते हैं मैं ग्लैडली यानी हैप्पीली खुशी से फिर से जीऊँगा अगर भगवान ने मुझे ऑफर किया तो। यानी कि उनको ये अर्थ बहुत अच्छी लगी और इस तरीके से उनके ये तीन पैशंस उन्होंने अपनी लाइफ में पाए। So children, this was the end of our essay. I hope आपको ऐसे बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप चाहे तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे आपको इस तरीके का एक पेज मिलेगा जहाँ पे आपको अलग-अलग ऑप्शंस मिलेंगे इंग्लिश के, जिसमें woven words का ऑप्शन ये रहा। इसके वीडियोस देखने तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो उस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost education service आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.